हेलो एवरीवन, मेरा नाम Guardeer है और आज के इस लेक्चर नंबर फोर में हम लर्न करेंगे कि Fvg क्या होता है, order block क्या होता है एंड OrderFlow क्या होता है। साथ ही साथ हम ये भी लर्न करेंगे कि order block को किस तरीके से हम रिफाइन कर सकते हैं, राइट। अगर कोई न्यू पर्सन इस चैनल पे आया हुआ है तो मैं उसे सजेस्ट करूंगा कि प्लीज़ पहले SMC के तीन लेक्चर देख ले, उसी के बाद ये लेक्चर देखे। मैं भी आप ना देखो, राइट, आप डायरेक्ट इसी को स्टार्ट करोगे, बट मैं आपको बता देता हूँ कि order block, Fvg और OrderFlow में भी आप सीख जाओ, राइट, बट वो बिना structure mapping के कुछ भी नहीं है, राइट। तो structure mapping जब आप लर्न करोगे, उसे मास्टर कर लोगे, तभी ये वर्क करती हुई दिखेंगे, नहीं तो सारे order block, सारे Fvg या सारे OrderFlow हैं वो सारे के सारे फेल हो जाएंगे, राइट। तो प्लीज़ मैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि वो जाके structure mapping का लेक्चर एक बार देख ले, ठीक है। नाउ हम Fvg को स्टार्ट करते हैं। ओके, पहले मैं आपको बाई साइड की Fvg बता देता हूँ और उसके बाद आ, मैं डाउन साइड की Fvg बता देता हूँ, राइट। और लेक्चर स्टार्ट होने से पहले मुझे एक बात आपको बतानी है। एक्चुअली ये जो SMC है, राइट, लाइक structure mapping हुआ, Fvg हुआ, order block हुआ, OrderFlow हुआ, राइट, ये आपकी इंटरनल एक्सटर्नल लिक्विडिटी हुई, या आपका हायर टाइम फ्रेम और लोअर टाइम फ्रेम का एंट्री हुआ, ठीक है, या सिंगल कैंडल मिटिगेशन हुआ, ये सारी चीज़ें एकदम कचरा, एकदम बकवास, ठीक है, चीज़ें हैं। ये मेरे लिए एकदम बेसिक से भी बेसिक से, लाइक जब बच्चा स्कूल में जाता है और वो फर्स्ट, ठीक है, स्टैंडर्ड में रहता है और वन टू थ्री लर्न करता है। अभी आपके लिए वन टू थ्री कुछ भी नहीं है, ठीक है, ये जैसे एक नंबर है, इसी तरीके से ये एकदम बेसिक्स और एकदम कचरा है मेरे लिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको लगता है कि ओ माय गॉड मैंने बहुत अमेजिंग चीज़ें सीख ली हैं, इससे मुझे एंट्री क्लियर होती हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, मैं आपको आ, बताना चाहूँगा कि आ, ये कुछ भी नहीं है, राइट। आप जस्ट इसको मास्टर कर लो। ये बनाने का मोटिव भी नहीं था, फिलहाल मैंने ये सोच लिया था कि मैं इसको ना बनाऊँ, डायरेक्ट आईसीटी स्टार्ट करूँ, बट अगर मैं डायरी डायरेक्ट जो है आईसीटी स्टार्ट करता तो वो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आता। तो फिलहाल मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इसको पूरा मास्टर कर लेना, राइट। और जैसे ही आप मास्टर करोगे तो वो जो आईसीटी सीरीज मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, जिसके अंदर साठ से सत्तर लेक्चर जो हैं, राइट, मे बी वो हंड्रेड लेक्चर के अबाव भी जाए, बट वो गॉड लेवल लेक्चर है। इंडिया में कोई ऐसा माइकल लाल नहीं है, राइट, इंडिया में ऐसा कोई बंदा नहीं है जो उसको आपको सिखा पाएगा, राइट। और मैं उसको स्टार्ट करने वाला हूँ, तो प्लीज़ मैं अभी भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, राइट, मेरा कोई मोटिव नहीं है, ना ही इससे मुझे कोई अर्निंग होने वाली है, राइट, बट स्टिल मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ इसे मास्टर कर लेना, बाकी आप पे है, राइट, ठीक है। तो नाउ हम स्टार्ट करते हैं Fvg को। देखो, Fvg को स्टार्ट करने से पहले मैं इसका रीज़न बता देता हूँ कि ये बनता क्यों है। मार्केट में दो प्राइस एक्शन होते हैं, हेल्दी प्राइस एक्शन एक एंड दूसरा जो होता है unhealthy price action. Healthy price action वो होता है जो एकदम शांत मार्केट चलता हुआ रहता है, एकदम साइडवेज, ठीक है, और कोई बड़ा मोमेंटम नहीं है, बहुत स्लोली स्लोली मोमेंटम कर रहा है, वो हेल्दी प्राइस एक्शन है, उसके अंदर कोई छेड़छाड़ नहीं की गई है, ठीक है। बट अनहेल्दी प्राइस एक्शन क्या होता है, सडनली दो या तीन कैंडल में बहुत बड़ी स्पाइक आ जाती है। आप अगर देखते होंगे तो यहाँ से यहाँ तक जाने में, ओके जस्ट टू मिनट।
हाँ, यहाँ से A point to B point जाने में पंद्रह कैंडल लग जाती है, वो हेल्दी प्राइस एक्शन होता है, उसके अंदर बड़ा अमाउंट नहीं होता, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, नॉर्मली वो चलता जाता है। लेकिन अनहेल्दी प्राइस एक्शन क्या होता है, एक ही कैंडल इतनी बड़ी भी बन जाती है, राइट, और दूसरी कैंडल सेम उतनी बड़ी बन जाती है और तीसरी भी बनती जाती है। तीन चार कैंडल के अंदर आप अगर देखोगे सौ डेढ़ सौ पॉइंट का मोमेंटम कैप्चर कर लेता है, वो होता है अनहेल्दी प्राइस एक्शन, ठीक है। और उस अनहेल्दी प्राइस एक्शन के अंदर Fvg बनता है, right, fair value gap imbalance बनता है, ठीक है। और ये चीज हमें शो करती है कि मार्केट के अंदर एक जो बड़ा अमाउंट है, राइट, या डिस्प्लेसमेंट जो हुआ है, जो आईसीटी में आएगा मैं आपको समझाऊंगा, वो हुआ है, राइट, एक बड़ा अमाउंट मार्केट में उतरा है, ठीक है। तो ये वो चीज़ें बताती हैं, राइट। नाउ हम स्टार्ट करते हैं कि Fvg होता क्या। ओके, जब अनहेल्दी प्राइस बनता है मार्केट में, बड़े कैंडल्स आते हैं, उस फेस में इतने सारे जब कैंडल्स बनी रहती है तो उन कैंडल्स के बीच में गैप्स होते हैं जो आपको दिखाई नहीं देते। आप जस्ट इनको इस चार्ट की तरह देखते हो, बट एक्चुअली में उसके अंदर गैप होते हैं, और उस गैप को आप कैसे पहचान सकते हो, आपको जस्ट नॉर्मली इतना करना है, ये जो पहली कैंडल है, राइट, ये पहली कैंडल, इसका विक मतलब विक हो या बॉडी, हाईएस्ट पॉइंट लेना है। अब इसके अंदर विक हाईएस्ट है, राइट, तो हम इसके हाईएस्ट पॉइंट को लेते हैं, ये हमारा हाई हुआ। और जो सेकंड कैंडल है अप ट्रेंड में, उसको छोड़ देना है, उसको कुछ नहीं करना, ना उसके हाई से हमें लेना देना है, ना उसके लो से हमें लेना देना है, राइट, उसको छोड़ देना है। नाउ हमें क्या करना है, थर्ड कैंडल पे शिफ्ट होना है, और थर्ड कैंडल का लो वाले पार्ट को हमें लेना है, ये वाला, राइट। फर्स्ट कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल हमने छोड़ दी एंड थर्ड कैंडल का लो, राइट। ये जो गैप है इसे Fvg बोला जाता है, fair value gap, right, imbalance. ये अनहेल्दी प्राइस एक्शन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। पहली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल हमने छोड़ दी एंड थर्ड कैंडल का लो, राइट, ये Fvg है, राइट। इसके अंदर कैंडल के कलर का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, या Fvg के साइज का कोई लेना देना नहीं है, सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। फर्स्ट कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल हमने छोड़ दी एंड थर्ड कैंडल का लो, राइट। नाउ इसके अंदर आ, एक और चीज अप्लाई होती है, वो है इनसाइड बार। मान लो ये वाली जो कैंडल है, राइट, मैं अगर आपको बताऊं, ये वाली जो कैंडल है वो इतनी बड़ी बन जाए, ठीक है, इतनी बड़ी बन जाए, या फिर आ, इस तरीके से मान लो ये पहली कैंडल बड़ी है और उसके अंदर ये दो छोटी कैंडल आ रही है, ठीक है, देन आप इसको Fvg नहीं बोल सकते, राइट। क्यों नहीं बोल सकते? बिकॉज ये आपके इनसाइड बार के अंदर है, एक कैंडल और दो कैंडल, ये दोनों कैंडल एक ही है। मैंने structure mapping के लेक्चर में बताया था कि आप इसको इस तरीके से काउंट करते हो, एक दो तीन चार पाँच, बट एक्चुअली ये काउंट कैसी होती है, ये दोनों मिला के एक, क्योंकि ये इसके अंदर पूरी आ गई है, मतलब ये वाली जो कैंडल है इसके अंदर है, राइट। तो ये दोनों मिला के हुई एक, second, third and fourth, right. मान लो इसका हाई इसको ब्रेक ना करता, ये भी अंदर रहता इस तरीके से, देन एक, दो एंड तीन, ना कि पांच कैंडल, एक, दो एंड तीन। और अगर मान लो इसने हाई ब्रेक कर दिया है, right, then one two three and four, right. And मान लो ये वाला इनसाइड नहीं है, then one two three four and five, ठीक है। तो इनसाइड बार कैंडल के अंदर अगर बनता है देन वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर मैं आपको बताऊं इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से अगर बनता है तो इस केस में अब आपको क्या करना है, इस केस के अंदर जैसे मैंने आपको बताया पहली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ देनी है और थर्ड कैंडल का लो। इन अप ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, राइट, इन अप ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, not down trend. Down trend की मैं बताऊंगा, अभी अप ट्रेंड की बात चल रही है, ठीक है। तो पहले कैंडल का हाई, तो अब ये तीनों मिला के एक ही कैंडल हुई, राइट। तो पहले कैंडल का हाई क्या हुआ, ये हुआ, राइट। सेकंड कैंडल अब इसमें ये नहीं होगी क्योंकि ये तीनों मिला के एक ही कैंडल है, सेकंड कैंडल होगी ये वाली, राइट। तो सेकंड कैंडल को छोड़ देना, राइट। पहली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ देनी है एंड थर्ड कैंडल का लो, राइट, ये। तो जब भी इनसाइड बार कैंडल बनती है उसके अंदर Fvg इस तरीके से रहता है, ठीक है। आई होप आप मेरे पॉइंट को समझ गए हो मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। इनसाइड बार का जो प्रॉब्लम था वो भी मैंने आपको बता दिया और नॉर्मल जो Fvg था वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। आई होप आप आ, इसको बेहतर तरीके से समझ गए हो। अगर आ, नहीं समझ पा रहे हो तो देन बार बार इसको रिपीट करो, आई होप आप समझ जाओगे, ठीक है। जैसे इतना रूल माइंड में रखना है, फर्स्ट कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ देनी है एंड थर्ड कैंडल का लो। और अगर इनसाइड बार होती है देन इनसाइड बार वाले पार्ट को एक ही कैंडल गिनना है, उसके बाद जो बाहर निकली हुई कैंडल है उसको दूसरा और तीसरे कैंडल, राइट। अब मान लो मान लो इसके अंदर ये होता, कोई Fvg नहीं है, कोई Fvg नहीं है, राइट। पहले कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी और थर्ड कैंडल का लो, दोनों मीट हो चुके हैं, कोई Fvg नहीं है इधर, राइट, कुछ भी नहीं है। तो ये Fvg नहीं होगा, आपको Fvg नहीं लेना। आपको Fvg कब लेना है, फर्स्ट कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल को छोड़ देना है और थर्ड कैंडल का लो मीट ना हुआ हो, पहली कैंडल के हाई से थर्ड कैंडल का लो जो सॉरी थर्ड कैंडल का जो लो है वो मीट नहीं होना चाहिए। अगर मीट हो गया है देन वो Fvg नहीं है, उसको आपको स्किप कर देना है, राइट। प्राइस वहां तक आएगा भी नहीं, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो, पहले कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी और थर्ड कैंडल का लो यहाँ पर है। तो इसके बीच में क्या है, इसके बीच में गैप है, इसने इसको मीट नहीं किया, राइट। इसको ये जो थर्ड कैंडल का लो है, राइट, उसने फर्स्ट फर्स्ट कैंडल के लो को मिला नहीं है, उसके बीच में थोड़ी सी जगह छोड़ी है और इस जगह को जो पार्ट मीट होना बाकी है उस जगह को बोला जाता है Fvg, राइट। आई होप आपको इनसाइड बार का कैंडल का Fvg समझ में आ गया हो। आपको आ, जो आ, कौन से वैलिड Fvg होते हैं, कौन से इनवैलिड Fvg होते हैं, वो भी आपको समझ में आ गया हो। नाउ इसका एक और रूल है, वो भी आपको समझना है कि Fvg जो है, राइट, ये बड़ा वाला बना, ठीक है, इसके ऊपर ये एक और Fvg बना। अब नाउ हम शिफ्ट होते हैं, ठीक है। तो ये वाली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी, थर्ड वाली कैंडल का लो क्या बना, Fvg, राइट। नाउ हम शिफ्ट होते हैं इस वाली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी और यहाँ पे मैं अगर जूम करूँ तो बहुत छोटा सा Fvg बना।
देखो, है ना। तो अब इसमें से पावरफुल कौन सा, सबसे पावरफुल Fvg कौन सा? आ, नीलेश भाई ये वाला बहुत बड़ा Fvg है और ये वर्क करेगा, है ना, बहुत पावरफुल Fvg है, इसके अंदर बहुत बड़ा इम्बैलेंस है, बहुत बड़े ऑर्डर्स लगे होंगे, तो ये एक्चुअल में वर्क करेगा। मे बी समटाइम्स Fvg इतने बड़े भी होंगे, देन व्हाट, राइट। तो क्या बड़ा वाला पावरफुल है और छोटा वाला बहुत लो है? नहीं, सभी की पावर जो है वो इक्वल है, राइट। यहाँ से भी हजार पॉइंट का मोमेंटम आ सकता है और यहाँ से भी हजार पॉइंट का मोमेंटम आ सकता है, ठीक है। अब नाउ अप ट्रेंड का ये Fvg हमने मार्क किया, तो प्राइस क्या करेगा समझो, जब डाउन आएगा तो इसको टैप करके अपसाइड जाएगा, या फिर इसको टैप करके अपसाइड जाएगा, या फिर इसको टैप करके अपसाइड जाएगा, राइट। अब कौन से वाला वर्क करने वाला है वो भी मैं आपको बताऊंगा, कोई कंफ्यूजन की वो नहीं है, राइट। जस्ट सब्र करो, पेशेंस रखो, सारी चीजें मैं सिखाऊंगा, लंबा टिकने वाला हूँ राइट मार्केट में, और ऐसी ऐसी चीजें सिखाने वाला हूँ इंडिया के अंदर एक बंदे ने भी नहीं सिखाई है, ठीक है। I know F G order block या OrderFlow बहुत लोगों ने सिखाई है और लोग बोलेंगे कि वहां से तुमने लिया है या वो है या वो है। मैं तुम्हें बताऊंगा बच्चों, जस्ट सब्र करो, मैं ऐसी चीजें सिखाने वाला हूँ जो कोई सिखा भी नहीं सकता, राइट। जस्ट सब्र करो, ठीक है। जस्ट आपको ये मास्टर करना है, ठीक है। नाउ समझो, ये जो पार्ट है, राइट, ये जो पार्ट है, हम Fvg मार्क कर लेते हैं या हम किसी के यूट्यूब के वीडियो को देख के Fvg हम देख भी लेते हैं, बट क्या वो वर्क करती है? समटाइम्स हाँ एंड समटाइम्स ना। बट वो जो समटाइम्स ना है वो क्यों वर्क नहीं करती? क्योंकि उसके अंदर ORDER BLOCK आता है, राइट। वो भी मैं आपको बताऊंगा। एंड जो आईसीटी की सीरीज है उसके अंदर मैं आपको mitigation block, rejection block, vacuum block, ठीक है, आ, जितने भी ब्लॉक्स हैं, जितने भी ब्लॉक्स है, लिक्विडिटी वॉइड्स, लिक्विडिटी पूल्स हैं, ठीक है, मीन थ्रेशोल्ड है, इक्विलिब्रियम, प्रीमियम, डिस्काउंट, सारे जोन मैं आपको सिखाऊंगा, एल्गोरिदम मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। सी बी बी सी क्या होता है वो सारी चीज़ें भी, बायस कहाँ है, वीकली बायस कहाँ है, सारी चीज़ें मैं आपको सिखाने वाला हूँ। बट फिलहाल अभी हम Fvg को लर्न करते हैं, राइट। Fvg नाउ हमारा क्लियर हुआ, बाई साइड का Fvg क्या होता है, ठीक है। नाउ चीज़ों को समझो कि Fvg को हमें कहाँ से कहाँ लेना है। देखो स्ट्रक्चर इस तरीके से चल रहा है, higher high, right, and okay, ये हमारा पहले हायर हाई था, राइट। कैंडल ड्रॉ करने का इस सारी जगहों पे टाइम नहीं है मेरे पास, तो ठीक है, आई होप आप समझ जाना। ये स्ट्रक्चर कैंडल्स का है, कैंडल्स ऊपर जा रही है, एक स्विंग बना रही है और ऊपर जा रही है, ठीक है। अब प्राइस ने क्या किया, आईडीएम लिया, आईडीएम लेने के बाद आईडीएम लेने के बाद क्या कंफर्म हुआ, higher high, right. Now higher high break हो गया, तो हमने बॉस लिखा, अब बॉस होने से क्या हुआ, हायर लो कंफर्म हो गया, राइट। और नाउ प्राइस यहाँ से ऊपर जा रहा है, ठीक है, प्राइस यहाँ से ऊपर जा रहा है। अब ऊपर कब तक Fvg नहीं ढूंढना उसको समझो। प्राइस जो है अब जाने के बाद जैसे इसने एक स्विंग लिया लेफ्ट साइड का, जिसने structure mapping का लेक्चर देखा उसे समझ में आ जाएगा, राइट। वो आईडीएम ले ले, आईडीएम से क्या होगा, हायर हाई कंफर्म होगा, राइट। हायर हाई कंफर्म हुआ, आईडीएम भी ले लिया गया। नाउ हमें यहां से आईडीएम से लेके इस हायर लो तक, मतलब अपने चौक वाले पॉइंट तक हमें Fvg फाइंड करने हैं। इसके अलावा कि Fvg फाइंड नहीं करने बिना आईडीएम के, राइट, Fvg फाइंड नहीं करना, क्योंकि आईडीएम के बाद ही एंट्री बनेगी। नीचे से हमें बाय करना है ना, अप ट्रेंड चल रहा है, राइट। तो हायर हाई कंफर्म हुआ, आईडीएम हुआ, और ये हायर लो जो था पिछला हायर लो, राइट, ये higher high higher low, right, फिर नया हायर हाई बना, तो higher low to higher high range है। और हायर हाई कंफर्म कैसे होता है, आईडीएम से, ठीक है। तो आईडीएम से लेके हायर लो के बीच में हमें Fvg फाइंड करना है। प्राइस इन्हीं Fvg को टैप करके अपसाइड में जाएगा, राइट। अब समटाइम्स क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे Fvg बन जाते हैं, बट कौन सा एग्जैक्ट वर्क करेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आई होप आपको आ, ये पार्ट समझ में आया हो, ठीक है। नाउ मैं डाउन साइड के Fvg भी आपको बता देता हूँ। ओके, डाउन साइड के अंदर हमें क्या करना है वो देखो। अप साइड में हम क्या कर रहे थे, पहली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी, थर्ड कैंडल का लो, राइट। बट इसमें क्या करना है आपको, फर्स्ट कैंडल का लो, क्योंकि डाउन साइड में है, राइट, फर्स्ट कैंडल का लो, सेकंड कैंडल छोड़ देनी है, थर्ड कैंडल का हाई, उससे बिल्कुल उल्टा, राइट। अप ट्रेंड में क्या था, पहली कैंडल का हाई था, बट डाउन ट्रेंड में क्या है, पहली कैंडल का लो है, राइट। अप ट्रेंड में क्या था, सेकंड कैंडल छोड़ के थर्ड कैंडल का लो था, डाउन ट्रेंड में क्या है, सेकंड कैंडल छोड़ के थर्ड कैंडल का हाई है, उल्टा हो गया, राइट। अप में अलग था, डाउन में अलग है, राइट। नाउ इन कैंडल के बीच के गैप को बोला जाता है Fvg, ठीक है, और इसे सीबी भी बोला जाता है, बट मैं आईसीटी के सीरीज में सारी चीज़ें सिखाऊंगा आपको, ठीक है। नाउ यहाँ पे ध्यान से देखो, इसमें भी इसी तरीके से structure mapping आपको देखनी है, राइट। प्राइस जो है, प्राइस जो है इस तरीके से ड्रॉप लेगा, आईडीएम बनाएगा, ठीक है, और इस तरीके से गिरेगा, ठीक है। नाउ आप यहाँ पे देखो, आपका आईडीएम हुआ था, ये डाउन ट्रेंड का स्ट्रक्चर है, राइट, और प्राइस यहाँ से गिरा, यहाँ पे आपका बॉस हुआ, ठीक है। आईडीएम की वजह से क्या कंफर्म हुआ, पहले लोअर लो कंफर्म हुआ, राइट। नाउ बॉस हुआ, ठीक है, और बॉस के वजह से क्या कंफर्म हुआ, अगर मैं आपको बताऊं, ये बॉस हुआ, राइट, एंड बॉस के वजह से हम देखें तो हमारा जो लोअर हाई है वो कंफर्म हुआ, ठीक है। नाउ डाउन ट्रेंड में क्या है, लोअर हाई से लेके यहाँ पे जो लोअर लो बनेगा उसके आईडीएम आईडीएम जो होगा उस आईडीएम से लेके लोअर हाई तक, मैं अगर आपको यहाँ से क्लियर बताऊं तो प्राइस यहाँ तक नीचे आया है, ठीक है। नाउ इस तरीके से करें, ओके जस्ट दो मिनट, एक हमारे यहाँ बारिश का अभी मौसम है, दैट्स वाई बिजलियाँ कड़क रही है, ठीक है, इस तरीके से।
यहाँ पे आईडीएम हुआ, राइट। आपको पता होगा structure mapping में आईडीएम क्या होता है, मुझे उसे डीपली बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये आईडीएम हुआ, राइट, एंड आईडीएम की वजह से हमारा लोअर लो कंफर्म हो गया। मीन्स डाउन ट्रेंड में एक बार लोअर लो कंफर्म हो जाए, ठीक है, और आईडीएम की वजह से वो कंफर्म होता है, देन आईडीएम से लेके लोअर हाई, आईडीएम से लेके लोअर हाई, इस पार्ट के बीच में हमें Fvg फाइंड करना है। कौन सा पार्ट के बीच में? लोअर लो के आईडीएम जो हुआ है, राइट, उस आईडीएम से लेके लोअर हाई तक, और अप ट्रेंड में हायर हाई के आईडीएम से लेके हायर लो तक, ठीक है, और डाउन ट्रेंड में लोअर लो के आईडीएम से लेके लोअर हाई तक, राइट। आई होप आपको ये पार्ट समझ में आ गया हो। नाउ मैं आपको चार्ट में भी बता देता हूँ जिससे आप बेहतर तरीके से समझ पाओ, राइट। अब प्राइस क्या करेगा, इन Fvg को टैप करके गिरेगा या फिर इस वाले Fvg को टैप करके गिरेगा, राइट। ओके, नाउ हम चार्ट पे चलते हैं। अभी ये हमारे सामने डाउन ट्रेंड का चार्ट है, राइट। अगर मैं इसे थोड़ा और जूम करूँ, राइट, तो आ, यहाँ पे देखो, ओके, ये हमारा डाउन ट्रेंड का स्ट्रक्चर है, राइट। मैं डाउन ट्रेंड में आपको Fvg बता रहा हूँ, ठीक है, आप बेहतर तरीके से समझ पाओगे। पहले हम structure mapping करते हैं। तो ये हमारा लोअर लो है, राइट, और ये कंफर्म कैसे हुआ? आईडीएम की वजह से। ये हमारा आईडीएम हुआ, राइट। नाउ प्राइस देखो, आईडीएम को लेने के बाद प्राइस ये जो Fvg है, पहले कैंडल का लो, सेकंड कैंडल छोड़ दी और थर्ड कैंडल का हाई, इस Fvg को टैप करता है और प्राइस गिरता है। ये आपकी पहली एंट्री, राइट। अभी मैं एंट्री के बारे में नहीं बताऊंगा, आने वाले पार्ट में आप एंट्री सीखना, और ये बिल्कुल बेसिक है, राइट। मैं अभी भी सीरियसली कह रहा हूँ, तुम, मैं एक्साइटेड हूँ ये सारी चीज़ें सिखाने के लिए, बट मैं इन सारी चीज़ों को स्किप नहीं कर सकता, राइट। तो फिलहाल अभी यहाँ पे देखो, ये पहला हुआ। नाउ देखो क्या हुआ यहाँ पे, बॉस हुआ, राइट। और बॉस के वजह से क्या आ, मिलता है हमें डाउन ट्रेंड में, वो है हमारा लोअर हाई, राइट। अब नाउ जैसे मैंने आपको बताया, हमें आईडीएम का वेट करना है। यहाँ पे लोअर लो कंफर्म हुआ, कैसे लोअर लो कंफर्म हुआ? आईडीएम हुआ, राइट। ओके, ये आईडीएम हुआ, राइट। अब मैंने जैसे आपको बताया था कि आईडीएम से लेके लोअर हाई तक हमें Fvg ढूंढना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक Fvg हो, देखो, राइट, पहले कैंडल का लो, सेकंड कैंडल छोड़ दी एंड थर्ड वाले कैंडल का हाई, राइट। यहाँ तक भी ले सकते हो, एक्चुअली मैं ये सारी चीज़ें भी ले सकता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। बट आईडीएम यहाँ हुआ है तो मैंने यहीं तक लिया, नीचे का नहीं, आईडीएम के बिलो का कुछ पार्ट लेना नहीं होता है, ठीक है। नाउ प्राइस ने क्या किया, अप साइड में गया, इसको टैप किया और डाउन, ठीक है, एंड अगेन बॉस।
अगर और नीचे जाए, ठीक है, तो आ, कोई लोअर लो अभी कंफर्म नहीं हुआ है, यहाँ पे भी लोअर लो कंफर्म नहीं हुआ। आप बोलोगे लोअर लो और आईडीएम नहीं, मैंने आपको structure mapping में बताया है, ये पार्ट के बिलो बॉडी क्लोज होगी और फिर लेफ्ट साइड का स्विंग लेगा तभी माना जाएगा। तो ये पार्ट में कुछ भी नहीं हुआ है, इसे अवॉइड करना है, ठीक है। नाउ यहाँ पर देखो lower low, right, lower low confirm कैसे हुआ? आईडीएम की वजह से, ये हमारा आईडीएम, ठीक है। एंड ओके, ये इनसाइड बार है, देन हम इस स्विंग का जो है प्राइस डाउन आने के बाद ओके हम ये स्विंग ले लेते हैं, ठीक है, ये स्विंग का हाई, ओके आईडीएम हुआ, राइट। नाउ इसके अबाव Fvg कहाँ है? तो Fvg है इस जगह पे, पहली कैंडल का लो, सेकंड कैंडल छोड़ दी और थर्ड वाली कैंडल का हाई। प्राइस जो है इस Fvg को टैप करता है एंड डाउन साइड में गिर रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से सारी चीज़ें चलती रहेगी, right. Lower low IDM and हमारा Fvg down, lower low IDM हमारा Fvg down, lower low IDM हमारा Fvg डाउन, ठीक है। तो इस तरीके से सारी चीज़ें चलती रहती है, राइट। जस्ट हमें structure mapping मास्टर करना है और ये सारी चीज़ों को आप समझ जाओगे। बट Fvg हमारा एंट्री पॉइंट नहीं है, मैं स्टिल अभी बता रहा हूँ। अभी ORDER BLOCK हमें लर्न करना है, ORDER FLOW हमें लर्न करना है और इस सारी चीज़ों के बाद एक्सटर्नल इंटरनल लिक्विडिटी हमें समझनी है और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल ट्रेंड कौन सा है और ट्रेंड के हिसाब से अब मान लो इसके अंदर आप बाइंग के लिए Fvg ढूंढते हैं, जैसे ये Fvg है, अब बाई का प्लान करते हैं, फेल होते, राइट। या फिर ये एक Fvg है, प्राइस इसको टैप करके अपसाइड जा रहा है बट सडनली डाउन, क्यों? क्योंकि हमारे जो बायस हैं वो डाउन के हैं। अब बायस वगैरह क्या होते हैं वो मैं आपको आईसीटी के सीरीज में बताऊंगा, बट फिलहाल आप जैसे structure mapping को माइंड में रखो, आपका जो structure mapping है वो आपको ट्रेंड बताएगा, राइट। आई होप आपको Fvg समझ में आया हो। नाउ हम ORDER BLOCK पे जाते हैं और ORDER BLOCK लर्न करते हैं, राइट। और बिकॉज आप अगर देखोगे तो ये भी Fvg है, राइट, ये भी यहाँ पे एक Fvg बचा है, तो एक्चुअल वाला कौन से Fvg को टैप करेगा हमें थोड़ी पता है। मैं सही बोल रहा हूँ, नहीं बोल रहा हूँ? एक्चुअल वाला किसको टैप करेगा हमें थोड़ी पता है। मैं भी वो इसको कर ले, इसको चला जाए, राइट। यहाँ पे थोड़ा रिजेक्शन लेके दो कैंडल बना के ऊपर वाले को टैप करके गिरे तो, राइट। उसी के लिए हम ORDER BLOCK लर्न करेंगे, राइट, और ORDER FLOW लर्न करेंगे, जिससे हम सारी चीज़ें बेहतर तरीके से समझ पाए, राइट। नाउ हम ORDER BLOCK पे शिफ्ट होते हैं। नाउ हम ORDER BLOCK को लर्न करेंगे। ORDER BLOCK को लर्न करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ORDER BLOCK होता क्या है। ORDER BLOCK एक ऐसी कैंडल होती है जिसके अंदर एक बड़ा अमाउंट जो है प्लेस किया गया होता है या एक बड़ा ऑर्डर जो है बिग प्लेयर्स के थ्रू प्लेस किया गया होता है, राइट। और प्राइस जो है उस ORDER BLOCK को या उसके अंदर जो Fvg है उसको टैप करने के लिए आता है, राइट। नाउ हम ORDER BLOCK को डीपली लर्न करते हैं। एक्चुअली उसके लिए हमें structure mapping की ज़रूरत पड़ेगी ORDER BLOCK को फाइंड करने के लिए। पहले ध्यान से समझो, प्राइस जो है आईडीएम बनाता है, आईडीएम को लेता है, राइट। देन एक हायर हाई यहाँ पर क्रिएट करता है। क्रिएट कैसे हुआ?
आईडीएम के वजह से, राइट। यहाँ पे एक आईडीएम होता है एंड नाउ यहाँ पे एक बॉस होता है, ओके। ये एक बॉस हुआ, राइट, और बॉस होते ही ये हमारा हायर लो कंफर्म हो गया, ठीक है। नाउ हमें एक नया आईडीएम चाहिए, ठीक है, एक नया आईडीएम चाहिए कुछ इस तरीके से। प्राइस आईडीएम लेगा, जिससे क्या होगा, हायर हाई बनेगा, राइट। यहाँ पे एक आईडीएम हुआ और हमारा जो हायर हाई है वो यहाँ पर हमारा कंफर्म हुआ, ठीक है, higher high and higher low, ठीक है। अब इस रेंज के बीच में हम Fvg ढूंढते थे, मीन्स आईडीएम से लेके हायर लो तक, ठीक है। हायर हाई और आईडीएम के बीच में कुछ भी फाइंड नहीं करना है, राइट। आईडीएम होने के बाद ही आपको Fvg और ORDER BLOCK ढूंढना है, राइट। नाउ यहाँ पर देखो आपका आईडीएम, राइट, आईडीएम के बाद ये हायर लो, इस रेंज के अंदर अप ट्रेंड में आईडीएम से लेकर हायर लो के बीच में आपको ORDER BLOCK ढूंढना है और Fvg ढूंढना है। नाउ हम ORDER BLOCK को देखते हैं, राइट। एक्चुअली ORDER BLOCK एक ऐसी कैंडल होती है जहां से एक बड़ी बाइंग आई हुई है, उसमें एक लास्ट सेलिंग कैंडल, मीन ये हायर लो से यहाँ तक बाइंग आई, राइट। इसमें लास्ट सेलिंग कैंडल कौन सी है, ये वाला, ओके जस्ट मिनट, ये जो कैंडल है, राइट, ये वाली जो कैंडल है ये लास्ट सेलिंग कैंडल है, यहाँ से यहाँ तक गिरावट आई और प्राइस ऊपर गया, राइट। तो ये जो कैंडल है ये लास्ट सेलिंग कैंडल है, राइट। अब प्राइस क्या करेगा, इसको टैप करने आएगा और अप साइड में जाएगा, राइट। नाउ इसके कुछ रूल है, ठीक है, डायरेक्टली हम इसको मार्क नहीं कर सकते, इसके कुछ रूल है। और वो रूल क्या है कि ORDER BLOCK की जो कैंडल होती है जस्ट उसके ऊपर, मैं इसे थोड़ा रिमूव कर देता हूँ, आप समझ गए होंगे राइट कि आईडीएम से हायर लो में ढूंढना है, तो मैं इसे रिमूव कर देता हूँ, राइट। ओके, तो मैं इस पार्ट को भी रिमूव कर देता हूँ, ये भी रिमूव, ठीक है। नाउ समझो ये वाली जो कैंडल है हमने ORDER BLOCK के तौर पे मार्क किया, बट इसका कुछ रूल है, राइट। रूल पहला नंबर ये है कि कैंडल का कलर जो है वो मैटर नहीं करता, राइट। दूसरा रूल ये है कि अप ट्रेंड में लास्ट सेलिंग कैंडल, बाइंग हुई है उसके अंदर लास्ट सेलिंग वाली कैंडल, बाइंग वाली कैंडल नहीं पकड़नी, लास्ट सेलिंग वाली कैंडल पकड़नी है। अब बाइंग वाली कैंडल कब पकड़नी है, किस सिचुएशन में पकड़नी है, मैं आपको बताऊंगा, राइट। बट फिलहाल के लिए लास्ट सेलिंग कैंडल हमें पकड़ना है। दूसरा रूल, उसके कलर मैटर नहीं करता, रेड और ब्लैक दोनों कैंडल हो सकती है। तीसरा रूल ये कहता है कि ORDER BLOCK के ऊपर Fvg होना जरूरी है। तो क्या इसके ऊपर Fvg है?
यह हमारी ORDER BLOCK कैंडल, इस कैंडल का हाई, राइट, मैं ORDER BLOCK वाली कैंडल को देखूँ तो इस कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी और थर्ड वाली कैंडल का लो तो मीट हो चुका है, तो यहाँ पर Fvg नहीं है, राइट, ये मीट हो चुका है। तो क्या ये ORDER BLOCK वैलिड रहेगा? नो, ये वैलिड ORDER BLOCK नहीं है। अब इस सिचुएशन में क्या किया जाए, राइट, क्योंकि यहाँ पर ORDER BLOCK के साथ Fvg नहीं है, बिकॉज ORDER BLOCK वही वैलिड रहता है जिसके अंदर Fvg होता है, राइट, इसके अंदर तो Fvg नहीं है। तो इस सिचुएशन में क्या किया जाए, हम जो अपने ORDER BLOCK है उस ORDER BLOCK को शिफ्ट करके नेक्स्ट वाली कैंडल पे ले लेंगे, राइट। और इसमें देखोगे तो पहली कैंडल का हाई, सेकंड कैंडल छोड़ दी और थर्ड कैंडल का लो Fvg भी है। Fvg के साथ कंबाइन हुई हुई कैंडल होती है ORDER BLOCK, राइट। ये ORDER BLOCK एक्चुअल में रूल यही कहता है कि लास्ट सेलिंग कैंडल, बट इसके ऊपर Fvg नहीं था तो उस कंडीशन में, हाँ, उस मजबूरी में हमें अपसाइड में जाना पड़ा और प्राइस अब इस वाले कैंडल को नहीं इस वाली कैंडल को लेगा और प्राइस अपसाइड में चला जाएगा, राइट। इसे बोला जाता है ORDER BLOCK, ठीक है। मैं इसे और थोड़ा डीपली ले जाऊंगा जिससे आप समझ सको। इसके अंदर भी इनसाइड बार वाले कंसेप्ट आते हैं, ठीक है ना। आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे Fvg है तो ये भी ORDER BLOCK हुआ, नहीं नहीं, ठीक है। लास्ट सेलिंग कैंडल ही ढूंढना है, ये ORDER BLOCK या Fvg नहीं होगा, राइट। इसे मैंने इसीलिए लिया है क्योंकि लास्ट सेलिंग कैंडल ये थी, बट इसके ऊपर Fvg नहीं था, इसके लिए मैंने इसको लिया है, राइट। नाउ हम थोड़ा डेप्थ में जाते हैं। देखो आ, ये जो ORDER BLOCK वाली कैंडल है, राइट, यहाँ से हमें एक बाइंग देखने को मिली, ठीक है। नाउ ऐसा यहाँ पर एक और पुल बैक होता, मींस आईडीएम के पहले एक और पुल बैक होता, बिकॉज समटाइम्स क्या होता है, मैं अगर डेप्थ में आपको बताऊं तो ये जो स्ट्रक्चर है, राइट, पहला आईडीएम, आईडीएम को ले लिया, ठीक है, एंड बॉस हो गया, इस जगह पे जो है बॉस हो गया, मैं लिख नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट जस्ट लाइन रख रहा हूँ तो आप समझ जाना, ठीक है। ये बॉस हुआ है, राइट, एंड ये वाला जो पार्ट हायर हाई था एंड ये वाला जो पार्ट है हायर लो था, राइट। अब यहाँ पे एक ही लेग बना था या एक ही स्विंग बना था, प्राइस ने उसको आईडीएम के तौर पे लिया, राइट। अब सम टाइम क्या होता है, प्राइस में जो है ये इस रेंज में जो है, राइट, अभी आईडीएम नहीं हुआ है, जस्ट एक स्विंग बना है, सेकेंड स्विंग, ठीक है, थर्ड स्विंग, एंड इसको आईडीएम के तौर पे लेता है, ये हमारा आईडीएम हुआ। नाउ हमारे पास स्विंग कितने बने यहाँ पे, तो चलो एक ही लेग था, राइट, इस तरीके से एक ही था, राइट। तो हायर लो वाला हमने ORDER BLOCK को लिया, प्राइस उसको टैप करेगा और अप साइड में चला जाएगा, ठीक है, इस तरीके से, है ना, अप साइड में चला जाएगा। इसे तो हम फाइंड कर लेंगे, बट इस क्राइटेरिया में क्या किया जाए, क्योंकि इसके अंदर आप देखोगे तो जहां से एक बड़ी बाइंग आई है उसमें लास्ट सेलिंग कैंडल, तो मान लो यहाँ पे एक ORDER BLOCK बना था।
राइट। ये आ, पहला ORDER BLOCK, दूसरा ये वाला ORDER BLOCK, क्योंकि यहाँ से ये सेलिंग के बाद ये एक बाइंग आई तो इसमें लास्ट सेलिंग कैंडल अगर हम लें तो इधर एक है, राइट। और तीसरा जो है हमारा इस जगह पे हायर लो पे है। तो टोटल तीन ORDER BLOCK है। अब ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, राइट, ऐसी सिचुएशन में हम क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने जैसे बता दिया आईडीएम के बाद ORDER BLOCK को टैप करेगा, राइट। बट ऐसे तीन तीन ORDER BLOCK एक ही लेग में हो तो हायर हाई ये बना, राइट, ये वाला हमारा हायर हाई है एंड ये वाला जो है हमारा हायर लो है, ठीक है। अब आईडीएम से लेकर हायर लो के बीच में एक ORDER BLOCK, दो ORDER BLOCK और तीसरा ORDER BLOCK, प्राइस कौन से वाले को लेने आएगा और ऊपर जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर जैसे आपको इतना माइंड में रखना है कि आईडीएम के बिलो वाला एक ORDER BLOCK ये वाला, राइट, और लास्ट वाला जो हायर लो जहां पे चौक होने वाला है वो ORDER BLOCK, प्राइस या तो इस ORDER BLOCK को लेगा जिसे हम लाइक डिमांड बोल सकते हैं, ठीक है, डिमांड जोन, एंड इस वाले ORDER BLOCK की वैल्यू नहीं है, ठीक है। मैं भी हाँ इसमें आपको थोड़ा करेक्शन देखने को मिले, प्राइस आए और इसको टैप करके इतना हल्का जाए, बट ये एक्चुअल बाइंग नहीं होगी, फिर वापस टूट जाएगा और इस वाले को लेना आएगा और फिर गिरेगा। दैट्स वाई मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि आईडीएम के बिलो जस्ट ये एक ORDER BLOCK है, उसको आप रिस्पेक्ट दो, इसको छोड़ दो, राइट। और मैं भी यहाँ पे एक और ORDER BLOCK बने इस तरीके से एक और स्विंग बन जाए, समटाइम्स पाँच पाँच छः छः बनते, राइट। बट उस केस में जस्ट पहला और लास्ट वाला, बीच वाले से कोई लेना देना नहीं, मीन्स आईडीएम के बिलो वाला और जहाँ पे चौक होने वाला है वहाँ पे, ठीक है। तो उन दो ORDER BLOCK को हमें रिस्पेक्ट देनी है, बाकी कोई ORDER BLOCK पे हमें ध्यान नहीं देना, राइट। ये मैं आपको पीओआई वाले लेक्चर या फिर मैं आपको एंट्री मॉड्यूल वाला लेक्चर है उसमें मैं थोड़ा डेप्थ में समझाऊंगा। जस्ट अभी हम ORDER BLOCK को समझ रहे हैं कि एक्चुअली ORDER BLOCK होता क्या है, ठीक है। यहाँ पे लास्ट सेलिंग कैंडल थी, उसके बाद Fvg था, राइट, प्राइस इसको टैप करता है और अपसाइड चला जाता है, राइट, या फिर इसको ब्रेक कर देगा तो इस वाले को लेना आएगा, ठीक है। तो जब एक साथ तीन या चार ORDER BLOCK बन जाए या एक या एक साथ तीन या चार स्विंग बन जाए, मैं चार्ट में आपको बताऊंगा, ऐसे कई बार कंडीशन बनती है, तो उस केस में कौन सा वाला लेना होता है मैं वो आपको बताऊंगा, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई हो। नाउ ORDER BLOCK की एक आधी और रूल है, आ, मैं वो आपको थोड़ा बता देता हूँ जिसके बाद आप समझ पाओ, ठीक है। मान लो एक्चुअली हमारे चार्ट में नॉर्मली कैंडल कौन सी होती है, रेड एंड ग्रीन, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा रेड कर देता हूँ, जो हमारी लास्ट सेलिंग कैंडल है, ये सेलिंग वाले पार्ट जो है वो रेड है और ग्रीन करने की जरूरत नहीं है, ग्रीन की जगह ब्लू समझ लो, राइट। अब ये सेलिंग कैंडल है, ठीक है। ORDER BLOCK ये वाला बनता है, राइट।
ये वाला ORDER BLOCK बनता है, बट इसके अबाव Fvg नहीं है। मान लो इसके अबाव Fvg होता तो मतलब इस तरीके से एक Fvg होता, इतना छोटा भी होता कोई ना, लेकिन ये एक Fvg होता तो ये वाली कैंडल ORDER BLOCK नहीं बनती, हाँ सॉरी ये वाली कैंडल ORDER BLOCK नहीं बनती, लेकिन ये वाली बनती। क्यों? क्योंकि एक्चुअल रूल तो क्या है, लास्ट सेलिंग कैंडल उसके अबाव Fvg होना चाहिए, राइट, और कैंडल का कलर मैटर नहीं करता, ठीक है। पहला रूल ORDER BLOCK की कलर का कैंडल का कलर मैटर नहीं करता। दूसरी चीज ORDER BLOCK के ऊपर Fvg होना चाहिए। एंड जो थर्ड रूल है वो है कि ORDER BLOCK जो है लास्ट सेलिंग कैंडल होती है इन अप ट्रेंड में, राइट, डाउन ट्रेंड में लास्ट बाइंग कैंडल, मैं डाउन ट्रेंड में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो प्राइस जो है आईडीएम के बाद या तो इस Fvg को या इस ORDER BLOCK को टैप करके जाएगा, राइट। नाउ इस चीज से हमें एक चीज समझ में आ गई कि हर Fvg को नहीं देखना, हर Fvg को नहीं देखना, हर Fvg को नहीं देखना, राइट। अब यहाँ पर तीन Fvg बन गए, है ना, तीन Fvg बन गए और ORDER BLOCK यहाँ पे और इसकी छोटी सी Fvg यहाँ पे। तो अब एक Fvg, दो Fvg, तीन Fvg और चार Fvg, कौन सा वाला वर्क करेगा आईडीएम के बाद? आईडीएम के बाद वर्क करेगा डायरेक्ट ये वाला, जहां पे ORDER BLOCK है, क्योंकि ORDER BLOCK वाला Fvg वर्क करता है, ये वाले Fvg सारे ब्रेक हो जाएंगे। आई होप नाउ आपको क्लियर हुआ हो कि एक्चुअल कौन सा Fvg हमें लेना है। ORDER BLOCK के पास जो Fvg, ORDER BLOCK के साथ जो कंबाइन Fvg है, क्योंकि Fvg के साथ ही ORDER BLOCK बनता है, राइट। अब इसके अंदर एडवांस ORDER BLOCK भी आते हैं जो बिना Fvg के होते हैं, rejection block, mitigation block, vacuum block, reclaim block, बहुत सारे ब्लॉक्स आते हैं, बट वो में आईसीटी के कंसेप्ट हैं और उसके क्राइटेरिया अलग अलग होते हैं, उसके structure mapping अलग होती है। उसके structure mapping में I T L, I T H, S T H, S T L आता है। मैं सारी चीज़ें आई सी टी की जब सीरीज स्टार्ट करूँगा तो समझाऊंगा। ये ORDER BLOCK और ORDER FLOW और ये रिफाइंड ORDER BLOCK, मतलब ये जो लेक्चर है उसके बाद एक लेक्चर इंटरनल लिक्विडिटी और एक्सटर्नल लिक्विडिटी और डायरेक्ट एंट्री मॉडल दे के मैं इसे कंप्लीट करूंगा और उसके बाद मैं आईसीटी को स्टार्ट करूंगा, राइट। आई होप आप आ, समझ रहे हो मेरी चीज़ों को कि मैं आ, कितनी जल्दबाजी में हूँ और आप भी उसी जल्दबाजी से मेहनत करना, ठीक है। नाउ ये ORDER BLOCK में आपको इसको रिस्पेक्ट नहीं देना, ये Fvg को, इस Fvg को भी रिस्पेक्ट नहीं देना, इसको भी नहीं, राइट। प्राइस इसी को रिस्पेक्ट देगा और अपसाइड जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया। नाउ दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ राइट, जो चीज़ में लोग मिस्टेक कर देते हैं, मान लो ये वाली कैंडल का लो यहाँ तक होता लेकिन ये कैंडल ग्रीन होती, मतलब ब्लू वही ग्रीन हुई, राइट। तो अब लास्ट सेलिंग कैंडल कौन सी है? अब लोग बोलेंगे कि लास्ट वाली रेड कैंडल सेलिंग कैंडल है, राइट। नहीं, इससे ज़्यादा सेलिंग, मतलब यहाँ तक सेलिंग आई थी इस कैंडल में, इससे ज़्यादा सेलिंग यहाँ तक इसमें आई है। नो डाउट वो आ, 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 जो क्लोजिंग है वो बाइंग कैंडल बन के हुई है, बट सेलिंग इससे ज़्यादा इसमें आई है, तो लास्ट जो सेलिंग कैंडल होगा ये रहेगा।
राइट। आई होप आप समझ गए हो, ठीक है। बट अगर मान लो यही है देन ये, ठीक है, बट इससे ज़्यादा सेलिंग अगर इसमें आती है और कलर इसका ग्रीन रहता है, ठीक है, मतलब क्लोजिंग जो है अबाव जाके होती है, तो ये वाला ORDER BLOCK रहेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा सेलिंग इसमें नहीं इसमें आई थी और एंड में जाके ये बाय में क्लोज हुआ। दैट्स वाई ये रूल अप्लाई होता है कि ORDER BLOCK का कलर जो है वो मैटर नहीं करता। लोग लास्ट सेलिंग कैंडल मान के रेड वाली कैंडल लेते हैं, बट रेड वाली नहीं, हम ग्रीन कैंडल भी ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि आ, ले सकते हैं मीन्स कोई भी नहीं लेना है, राइट। जब लास्ट सेलिंग कैंडल ग्रीन वाली हो तभी हमें ग्रीन वाली कैंडल रहना है, राइट। ये इसके पीछे का लॉजिक है। आई होप आप इसको समझ गए हो। नाउ इसके अंदर इनसाइड बार का रूल भी आता है। मान लो आ, कि प्राइस जो है, ओके, नाउ इसको नॉर्मल कर देता हूँ, ठीक है। ORDER BLOCK के अंदर इस तरीके के इनसाइड बार हो, इस तरीके से इनसाइड बार हो, इस रेड कैंडल के अंदर पूरी की पूरी आ, ये ब्लू कैंडल आ चुकी है और इस तरीके से ये इनसाइड बार कैंडल का ORDER BLOCK बनता है। तो इसके अंदर Fvg जो है, इस कैंडल का हाई सेकंड कैंडल छोड़ देनी है और थर्ड कैंडल का लो लेना है। अब यहाँ पे Fvg नहीं था, ठीक है, तो हमें इसको शिफ्ट करके इसमें लेना पड़ेगा, राइट। इसके ऊपर Fvg भी है और ये हमारा एग्जैक्ट ORDER BLOCK होगा। ऐसे भी क्राइटेरियाज बनते हैं, ठीक है। आई होप नाउ आप समझ गए, ठीक है। बट अब इसमें जो है, मान लो इसमें इनसाइड बार के अंदर ये इनसाइड बार कैंडल बनी और इनसाइड बार वाली कैंडल पहली कैंडल है, राइट, ये दोनों मिला के एक कैंडल हुई, सेकंड कैंडल छोड़ दी, थर्ड वाली कैंडल का लो, इसके ऊपर छोटा सा Fvg है, बड़ा भी हो चलेगा, Fvg के साइज मैटर नहीं करता, राइट, Fvg है, तो ये वाला inside bar candle order block बनेगा, राइट। आई होप आपको ORDER BLOCK के सारे रूल समझ में आ गए हो। नाउ हम डाउन ट्रेंड के ORDER BLOCK को समझते हैं, राइट, और उसके बाद हम चार्ट में जाके उसको बेहतर तरीके से समझेंगे, ठीक है। नाउ डाउन ट्रेंड को देखो, प्राइस जो है आ, इस तरीके से डाउन आता है, राइट, और आईडीएम को लेता है, लोअर लो बनाता है और बॉस करके लो लोअर हाई भी बना देता है, ठीक है, इस तरीके से। आ, जो न्यू पर्सन है उसे आईडीएम और ये सारी चीज़ें समझ में नहीं आएगी, मैं उन्हें अगेन सजेस्ट करूँगा कि प्लीज़ एक बार structure mapping का लेक्चर जरूर देख लो, ठीक है। ये हमारा आईडीएम बना, राइट, एंड इसके अंदर आप देखोगे तो आ, ये आपका लोअर लो रहा, यहाँ पे आपका बॉस हुआ, राइट, ये आपका लोअर हाई रहा, ठीक है। नाउ हमें आ, कौन से रेंज में ORDER BLOCK ढूंढना है वो समझो। एक नया आईडीएम बनेगा, राइट, एक नया आईडीएम बनेगा एंड उसके बाद, ठीक है, आईडीएम के वजह से लोअर लो कंफर्म होगा, राइट। नाउ आईडीएम से लेके लोअर हाई तक, अब इसके अंदर आपको ORDER BLOCK या Fvg नहीं ढूंढना, ये वर्क नहीं करेगा, राइट। आईडीएम के ऊपर से लेके ये लोअर हाई है, ठीक है, वहाँ तक आपको ORDER BLOCK ढूंढना है, राइट। जैसे Fvg ढूंढते थे, Fvg का जो क्राइटेरिया था सेम उसी तरह ORDER BLOCK का भी क्राइटेरिया, राइट। बट इसके अंदर जस्ट मैं दो मिनट ये ब्लू कैंडल कर देता हूँ, बाइंग कैंडल को, जिससे आप बेहतर तरीके से समझ पाओ। ओके, नाउ समझो, जैसे हम हायर लो के अराउंड, हायर लो के अराउंड, राइट, या जो स्विंग था उसमें लास्ट सेलिंग कैंडल ढूंढ रहे थे, उसी तरीके से डाउन ट्रेंड का रूल क्या कहता है कि लास्ट बाइंग कैंडल, समझ रहे हो मेरी पॉइंट को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, लास्ट बाइंग कैंडल जो है वो आपका ORDER BLOCK रहेगा। मतलब ये एक स्विंग है, मान लो ये एक स्विंग है, राइट। अब यहाँ से एक बड़ी सेलिंग आई है, जहाँ से एक सेलिंग आई है उसके अंदर लास्ट बाइंग कैंडल हमारा ORDER BLOCK रहेगा, राइट। जैसे अप ट्रेंड में जहाँ से एक बाइंग आई है उसमें लास्ट सेलिंग कैंडल, सेम उसी तरह डाउन ट्रेंड में जहाँ से एक बड़ी सेलिंग आई है उसमें एक लास्ट वाली बाइंग कैंडल, वो हमारा ORDER BLOCK रहेगा, राइट। दोनों ऑपोजिट हो रहा है, अप ट्रेंड में last selling candle and down trend में लास्ट बाइंग कैंडल, ठीक है। और कहाँ से कहाँ तक, आईडीएम से लेके लोअर हाई तक, ठीक है। नाउ हम समझते हैं ORDER BLOCK को, राइट, डाउन ट्रेंड में। अब हमने लास्ट जो बाइंग कैंडल थी उसको ले लिया, राइट। लास्ट जो ORDER BLOCK था, मतलब लास्ट जो बाइंग कैंडल थी उसको ले लिया, राइट। रूल क्या कहता है, ORDER BLOCK के बिलो Fvg है होना चाहिए, राइट। अब यहाँ पर Fvg नहीं है तो इस केस में क्या किया जाए, एक्चुअली मैं इसे रिमूव कर देता हूँ, राइट, बिकॉज मुझे जस्ट रेंज बतानी थी जो इससे आप बेहतर तरीके से समझ पाते हैं। ओके, इस रेंज में आप देखो ये ORDER BLOCK की जो कैंडल है, राइट, ये पूरी की पूरी जो ORDER BLOCK की कैंडल है, राइट, इसके अंदर जब आप देखोगे इसको बिलो Fvg नहीं है, तो अब रूल तो ये कहता है कि लास्ट बाइंग कैंडल, बट अब दूसरा रूल ये भी कहता है कि ORDER BLOCK के बिलो Fvg भी होना जरूरी है। डाउन ट्रेंड में बिलो ORDER BLOCK के और अप ट्रेंड में ORDER BLOCK के अबाव Fvg, राइट। आप समझते हो, ठीक है, आप समझदार हो, राइट। नाउ समझो ये जो ORDER BLOCK है इसके बिलो Fvg नहीं है। अब इस केस में क्या किया जाए, इस केस में हम इस ORDER BLOCK को शिफ्ट कर कर देंगे इस कैंडल में, राइट, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअल Fvg है, है ना, और दैट्स वाई ये वाला ORDER BLOCK वर्क करेगा, प्राइस इसी को टैप करके डाउन साइड जाएगा, राइट। अब नाउ मान लो कि इसके अंदर भी Fvg नहीं होता तो, तो हम और नीचे आते हैं, राइट, ठीक है, हम और नीचे आते हैं और प्राइस उसको टैप करेगा और डाउन जाएगा, ठीक है। आई होप आप आ, सारी चीज़ों को समझ रहे हो, राइट, क्योंकि आ, इसके अंदर लास्ट बाइंग कैंडल ब्लू है, राइट, मतलब ग्रीन है, तो ये इजी सेटअप है। बट समटाइम्स जैसे आ, मैंने अप ट्रेंड में बताया था उस तरीके से समटाइम्स क्या होता है कि प्राइस जो है लास्ट जो बाइंग कैंडल है उसका कलर ब्लैक हो जाता है, मतलब रेड हो जाता है, मैंने इसमें ब्लैक लिया हुआ है, रेड हो जाता है, ठीक है। तो ये तो सेलिंग कैंडल आप समझोगे, बट एक्चुअल में आप देखोगे तो इससे ज़्यादा बाइंग इसमें आई है, फिर गिरावट हुआ है। मीन्स प्राइस ने क्या किया, ये बाइंग यहाँ तक आई है, राइट, इस जगह तक, तो हाईएस्ट बाइंग वाला पॉइंट कौन सा आई है, ठीक है। तो अब इसी के वजह से ORDER BLOCK का जो कलर है वो मैटर नहीं करता, राइट। अब प्राइस देखोगे, ये वाले ORDER BLOCK बनाए यहाँ पे, राइट, और उसके बिलो एक Fvg. प्राइस जो है इस केस में इस वाले ORDER BLOCK को टैप करेगा एंड डाउन साइड जाएगा, राइट। आई होप आपको ORDER BLOCK के सारे रूल समझ में आ गए हो। Last buying candle, last selling candle आपको समझ में आ गई हो। समटाइम्स कलर्स चेंज हो जाते हैं या समटाइम्स uh, जो बाइंग सेलिंग कैंडल ही बाइंग बन जाती है और समटाइम्स बाइंग कैंडल ही सेलिंग बन जाती है। सारे रूल्स मैंने आपको बता दिए हैं और मैंने आपको रेंज भी बता दी है कि A point to B point, right. Now मैं थोड़ा और डीपली इसको जस्ट बता दूँ, उसके बाद हम चार्ट में जाते हैं और ORDER BLOCK को डन करते हैं, राइट। चीज़ों को समझो। डाउन ट्रेंड इस तरीके से कंटिन्यू चल रहा है, राइट। आईडीएम लिया एंड प्राइस जो है गिर गया। अब पहला स्विंग, दूसरा स्विंग, तीसरा स्विंग, राइट, चौथा स्विंग एंड चौथे स्विंग को आईडीएम के तौर पे लेता है, है ना। अब इस केस में भी सेम चीज़ें हो गई कि कौन सा वाला एक्चुअल ORDER BLOCK वर्क करेगा। ये आईडीएम बना, ये आपका लोअर लो, राइट, ये आपका लोअर हाई एंड ये आपका बॉस, ठीक है, ओके, ये आपका बॉस हुआ, राइट। नाउ ये एक यहाँ पे एक आपको लास्ट सेलिंग कैंडल देखने को मिलेगी स्विंग हाई पे, स्विंग पे ही देखना है, राइट, आपको हर जगह नहीं देखना, ठीक है। लास्ट ये बाइंग कैंडल यहाँ पर, ठीक है, फिर आ, दूसरी आपको यहाँ कहीं देखने को मिल जाएगी। ओके, मैं इसे इस तरीके से ले लेता हूँ इस जगह पे, राइट, ठीक है। और फिर कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे एंड कुछ आपको देखने को मिलेंगे इस जगह पर, ठीक है। अब यहाँ पर ORDER BLOCK कितने बने, एक, दो, तीन और चार। अब यहाँ पर आईडीएम हो गया, मैंने आपको बताया कि आईडीएम से हायर लो तक ढूंढना है, राइट। तो यहाँ पर चार ORDER BLOCK बन गए, मीन्स चार स्विंग बन गए, जहाँ से एक बाइंग होने के बाद सेलिंग आई है, बाइंग होने के बाद सेलिंग आई है, बाइंग होने वाले के बाद सेलिंग आई है, राइट। तो अब ये सेलिंग यहाँ से आई है, समझ रहे हो, सेलिंग यहाँ से आई है। तो सेलिंग के पहले की लास्ट बाइंग कैंडल मैं आपको बता रहा हूँ, राइट, रूल ये कहता है। तो इतनी सारी बाइंग कैंडल बन गए Fvg के साथ। अब कौन सा वाला वर्क करेगा, आईडीएम के जस्ट ऊपर वाला पहला, राइट, एंड जहां पर चौक होने वाला है वो एक्सट्रीम वाला, सबसे एंड वाला। अब इसके बीच में जितने भी ORDER BLOCK बने, जितने भी Fvg बने, उससे हमें कोई लेना देना नहीं, राइट। आई होप आप सारे रूल समझ गए हैं, ठीक है, कि ORDER BLOCK में कौन से ORDER BLOCK लेने रहते हैं, ORDER BLOCK क्या होता है, ORDER BLOCK के कलर्स मैटर करते हैं या नहीं करते, उसके आ, कौन से पॉइंट वैलिड रहते हैं, उसकी रेंज क्या है, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, ठीक है। इनसाइड बार वाली कैंडल सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। नाउ हम चार्ट पे जाते हैं और चार्ट में समझते हैं कि एक्चुअल किस तरीके से ORDER BLOCK वर्क करता है, राइट। और एक और चीज़ मुझे बतानी थी कि ORDER BLOCK जो होता है, राइट, तो ORDER BLOCK and Fvg ये दोनों मिला के प्राइस उनको टैप करके गिरता है। समटाइम्स ORDER BLOCK की Fvg को लेके गिर जाएगा, समटाइम्स ORDER BLOCK को टैप करके गिरेगा, राइट। तो वो हमारा एंट्री पॉइंट बनता है और हर कोई Fvg नहीं लेना रहता, जो ORDER BLOCK वाली Fvg है उसी को लेना है, सारे Fvg को हमें नहीं लेना, राइट। आई होप सारी चीज़ को समझ गए हैं। नाउ हम चार्ट पे चलते हैं। नाउ हम BANKNIFTY के चार्ट पर हैं और BANKNIFTY के चार्ट पर हम हमारे ORDER BLOCK को मार्क करेंगे कि एक्चुअल में ORDER BLOCK किस तरीके से मार्क किया जाता है, राइट। तो अभी हम BANKNIFTY के चार्ट पर अगर इस जगह पर देखें तो लोअर लो आईडीएम, और जैसे मैंने आपको बताया आईडीएम से लेकर लोअर हाई तक डाउन ट्रेंड में हमें ORDER BLOCK मार्क करना रहता है, राइट। तो पहला रूल क्या है, last buying candle, down trend की बात कर रहा हूँ, राइट। अप ट्रेंड में लास्ट सेलिंग है, डाउन ट्रेंड में लास्ट बाइंग। तो लास्ट बाइंग कैंडल यहाँ पर कौन सी है, आप अगर इस जगह पे देखोगे तो ये ब्लू वाली, ठीक है, बट इस ब्लू के बिलो Fvg नहीं है तो क्या किया जाए, यहाँ से शिफ्ट हो गया ब्लैक कैंडल पे। ये ब्लैक कैंडल के बिलो भी Fvg नहीं है तो इससे और नीचे शिफ्ट किया जाए, राइट। एंड ये वाली जो कैंडल है इसके बिलो Fvg है, ये वाला हमारा ORDER BLOCK, एक्चुअली ये वाला होता बट इसके बिलो Fvg नहीं था, देन हमने ये वाला लिया, राइट। और ये वाले ORDER BLOCK की Fvg ही एग्जैक्ट वर्क की, राइट, और प्राइस जो है उसी Fvg को टैप करके गिरा, राइट। इस केस में आपका पहला एंट्री बनता था यहाँ पर और आप अपने स्टॉप लॉस को यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। एंड ये आपके बॉस तक के टारगेट या बॉस के बिलो जो स्विंग बनता है वहाँ तक आप रख सकते हो, ठीक है। ओके, नाउ हम सेकंड वाले को समझते हैं। Again lower low IDM, IDM से लोअर हाई तक यहाँ पर एग्जैक्ट क्लियर चीज़ है। अगर आप देखोगे आईडीएम से लेके लोअर हाई तक जस्ट एक नॉर्मल ORDER BLOCK है, एग्जैक्ट लास्ट बाइंग कैंडल, उसके बिलो Fvg भी है, कोई भी uh, इसमें कोई इशू नहीं है, एकदम ईजी ORDER BLOCK है, राइट। और इस ORDER BLOCK के बिलो है Fvg एंड प्राइस जो है इसी Fvg को टैप करके डाउन साइड गिर रहा है, ठीक है, ORDER BLOCK वाली Fvg, राइट। नाउ यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो ये एक लोअर लो है, ये उसका आईडीएम हुआ, राइट, ये वाला आईडीएम, सॉरी इनसाइड बार है ना, तो ये वाला एक आईडीएम हुआ। और आईडीएम के अबाव मैंने जैसे आपको बताया, अब इस केस में देखोगे तो पहला ORDER BLOCK यहाँ पर है, राइट, ये वाला, एंड दूसरा इधर वाला है, ठीक है। अब इस केस में एक्चुअल में वर्क कौन सा करेगा, समटाइम्स तीन तीन चार चार भी होते हैं, जब आप चार्ट में बैक टेस्टिंग करोगे तो आपको समझ में आएगा। बट इस केस में आ, दो ORDER BLOCK है, पहला ये और दूसरा वो, तो दूसरा बहुत दूर है, प्राइस ने पहले वाले ORDER BLOCK को ही लिया। अगर आप ध्यान से देखो तो इसके अबाव कहीं पे भी ORDER BLOCK नहीं है, ना ही कहीं Fvg है, जस्ट यहाँ पर, ठीक है। और ये वाला ORDER BLOCK, ब्लैक वाले कैंडल, उसका ORDER BLOCK।
और ये ब्लैक वाली कैंडल ORDER BLOCK क्यों बना है? क्योंकि ब्लू वाली कैंडल के बिलो Fvg नहीं था, फर्स्ट वाली कैंडल का लो एंड थर्ड वाली कैंडल का हाई यहाँ तक चला गया, राइट। तो Fvg नहीं था तो मैं ब्लैक वाली कैंडल में गया और ब्लैक वाली कैंडल का लो और थर्ड वाली कैंडल यहाँ, ठीक है। तो पूरा Fvg भी उसके पास है, राइट। और प्राइस क्या कर रहा है, इसी ORDER BLOCK को टैप करके प्राइस डाउन साइड जा रहा है, राइट। तो ये इसके पीछे का लॉजिक है कि कौन से Fvg हमें सिलेक्ट करना है, राइट। अब यहाँ पे भी Fvg है बट इसका कोई वर्क नहीं है, ये वर्क नहीं करेगा, राइट। प्राइस जो है ORDER BLOCK के बिलो वाले Fvg को ही लेता है, राइट, या ORDER BLOCK को टैप करता है, ORDER BLOCK के 50% तक जाता है और प्राइस उसी को टैप करके गिरता है, राइट। और, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर प्राइस टैप करके गिरता है, like mitigation block, rejection block, reclaim block, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें, वैक्यूम ब्लॉक हुआ, लिक्विडिटी वॉइड्स हुआ, लिक्विडिटी रन्स हुआ, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। बट आ, वो सारी चीज़ें आईसीटी में आती है। बट आ, जैसे जैसे आ, इसके अंदर आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, मैं स्टेप बाय स्टेप और आगे जाऊंगा तो सारे लेक्चर मैं आ, डालने वाला हूँ, लाइक पूरा का पूरा आईसीटी जो है मैं आ, अपने चैनल पे डालूंगा, तो उससे आपको और हेल्प मिलेगी, राइट। नाउ आप समझ गए कि मैं आपको क्या कहना चाह रहा था। जस्ट आईडीएम के ऊपर वाला पहला ORDER BLOCK और लास्ट वाला, उसके बीच वाले कुछ वर्क नहीं करता, राइट। और डाउन ट्रेंड में, सॉरी अप ट्रेंड में आईडीएम के बिलो वाला पहला ORDER BLOCK और लास्ट वाला, ठीक है, उसके बीच के ORDER BLOCK वर्क नहीं करते, वो टेम्पररी आपको मोमेंटम देंगे बट उतना बड़ा आपको मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें आप माइंड में रखना। नाउ हम ORDER FLOW की तरफ चलते हैं और ORDER FLOW को समझने के बाद हम उसको भी एक बार चार्ट में देख लेते हैं और उसके बाद हम अपने ORDER BLOCK को जो है रिफाइन करते हैं, ठीक है। नाउ हम ORDER FLOW को समझते हैं कि ORDER FLOW क्या होता है और कौन से वाले ORDER FLOW वर्क करते हैं और कौन से वाले ORDER FLOW वर्क नहीं करते, ठीक है। अभी हम अप ट्रेंड में हैं और अप ट्रेंड में अगर हम देखें तो प्राइस जो है इस तरीके से अपसाइड में जा रहा है, पहला pull back upside, second pull back upside, third pull back upside, fourth pull back, ठीक है। इसके अंदर कहीं पे भी आईडीएम नहीं हुआ, ये माइंड में रखना, राइट। एंड नाउ अपसाइड, ठीक है। अब इस केस में टोटल कितने पुल बैक बने अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये एक पहला पुल बैक, राइट, ये सेकंड पुल बैक, ये आपका थर्ड पुल बैक, राइट, एंड ये आपका फोर्थ पुल बैक। टोटल चार पुल बैक बने हुए, right, first, second, third and fourth, ठीक है। ये चार पुल बैक बने हुए हैं। नाउ अब रूल क्या कहता है उसको स्टेप बाय स्टेप आप समझो। अप ट्रेंड में last selling pull back, up trend के अंदर लास्ट सेलिंग वाला पुल बैक, नॉट बाइंग वाला पुल बैक। आप इस इसको पूरा का पूरा ORDER FLOW नहीं मार्क कर सकते अप ट्रेंड में। अप ट्रेंड में आपको मार्क करना है गिरावट को, ये जो गिरावट हुई है यहाँ से यहाँ तक गिरावट हुई है, यहाँ से यहाँ तक गिरावट हुई है, राइट, और यहाँ से यहाँ तक गिरावट हुई है। सेलिंग पुल बैक को अप ट्रेंड में, जैसे ORDER BLOCK के लिए लास्ट सेलिंग कैंडल, उसी तरीके से last selling pull back, right. I hope आप सही तरीके से समझ पा रहे हो। ORDER BLOCK में क्या था, last selling candle in up trend, उसी तरीके से ORDER FLOW में भी last selling pull back in up trend, not candle pull back, right. Now आप समझ रहे हो, ठीक है। अब इसके अंदर जो पहला सेलिंग पुल बैक है जिसे हम आईडीएम बोलते हैं, वो आईडीएम का हो गया, राइट। जो पहला सेलिंग पुल बैक था वो आईडीएम का हो गया। अब हमारे पास कौन से पुल बैक बचे, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला। नाउ प्राइस क्या कर रहा है, यहां तक आ रहा है और इसको टैप करके प्राइस अपसाइड में चले जा रहा है, ये वाले ORDER FLOW को। और याद रखना इसी ORDER FLOW के अंदर आपको ORDER BLOCK एंड आपका Fvg भी देखने को मिलेगा। मतलब ORDER FLOW के अंदर Fvg एंड ORDER BLOCK होता है, ये हमेशा याद रखना, ठीक है। और समटाइम्स पूरे लेग में कहीं पे भी ORDER BLOCK और Fvg नहीं है तो देन ORDER FLOW वर्क करेगा, राइट। ये इसके पीछे का लॉजिक है, ये इसके पीछे का राइट रीजन है जिसकी वजह से हम ORDER FLOW लर्न कर रहे हैं, ठीक है। आई होप आप समझ गए हो, ठीक है, कि ORDER FLOW क्या होता है, राइट। अब दूसरी तरीके से हम इसको समझें तो ये भी सेम डायग्राम है, प्राइस अपसाइड जा रहा है, डाउन, ठीक है, ये अगेन डाउन, अगेन डाउन, यहाँ, राइट, यहाँ तक गया। अब इस केस में क्या हुआ है, यहाँ पे आईडीएम हुआ, पहला ORDER FLOW हमेशा आईडीएम रहता है, राइट। जो आईडीएम होता है वो हमारा पुल बैक ही तो है, राइट, तो वो ORDER FLOW हुआ, राइट। नाउ देखो हमारे पास ORDER FLOW कितने हैं, एक ये लास्ट सेलिंग पुल बैक, एक ये लास्ट सेलिंग पुल बैक यहाँ पे, राइट, एंड यहाँ पे, ठीक है। अब प्राइस क्या कर रहा है, इस वाले को टैप करके अपसाइड जा रहा है, नीचे वाले को, लास्ट वाले को टैप करने नहीं आया, क्यों ऐसा, ठीक है। इस वाले में अगर हम देखें तो लास्ट वाले सेलिंग पुल बैक को टैप करना है, सबसे एक्सट्रीम वाला, ठीक है। बट इस वाले केस में अगर हम देखें तो प्राइस जस्ट इसी को टैप करके अपसाइड जा रहा है। इसके पीछे का रीजन क्या है, अगर आप इसको डीपली देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये वाला जो ORDER FLOW है, राइट, हाँ सॉरी, ये वाला जो ORDER FLOW है, ये ये जो सेलिंग पुल बैक है, इसने इस ORDER FLOW को टैप कर दिया। देखो मैं अगर इसे जूम करूं तो आप समझोगे इसको टैप हो गया, ये ORDER FLOW जो है, ये ORDER FLOW टैप हो चुका है। क्या हो चुका है, टैप हो चुका है। दैट्स वाई इस ORDER FLOW में कुछ नहीं बचा, है ना। नाउ इधर आप देखोगे ये वाला ORDER FLOW, इस ORDER FLOW ने भी इसको टैप कर दिया, तो इसमें भी कुछ नहीं बचा। बट ये वाला जब आप देखोगे इस ORDER FLOW को ये यहाँ तक ही आया, टैप नहीं किया और चला गया ऊपर। दैट्स वाई यही एक बचा था जो ORDER FLOW टैप होना बाकी था, प्राइस ने उसी ORDER FLOW को टैप किया एंड प्राइस अपसाइड में गया, राइट। ये सारे के सारे टैप हो चुके थे, ठीक है। बट इस केस में जब आप देखोगे तो ये OrderFlow इसने टैप कर दिया, ये OrderFlow इसने टैप कर दिया, ये OrderFlow इसने टैप कर दिया। जस्ट यही एक बचा था जो टैप होना बाकी था, दैट्स वाई ये यहीं से ऊपर चला गया, बाकी सारे नीचे के फिल हो चुके थे, जस्ट यही एक बचा था, ठीक है। तो ये इसके पीछे का लॉजिक है कि कौन से OrderFlow वर्क करता है और कौन से OrderFlow है जो वर्क नहीं करता, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया हो। नाउ हम डाउन ट्रेंड के OrderFlow को भी हम समझ लेते हैं, ठीक है। अप ट्रेंड में last selling pull back, right, तो डाउन ट्रेंड में लास्ट बाइंग पुल बैक होगा, ठीक है। हम इसको थोड़ा और समझ लेते हैं जिससे आपको आइडिया आ जाए। प्राइस जो है last buying pull back down, last buying pull back down, last buying pull back down, last buying pull back, और पहले पुल बैक को आईडीएम के तौर पे, राइट, एंड ये एक OrderFlow है, ठीक है, ये एक OrderFlow है, राइट। मान लो कि चलो ये एक टैप हो चुका है, राइट, जस्ट हमारे पास यही बचा है। तो प्राइस आईडीएम के बाद, याद रखना, प्राइस जो है आईडीएम के बाद इस वाले OrderFlow को टैप करने जाएगा, सबसे एक्सट्रीम वाला, राइट, क्योंकि वही एक टैप होना बाकी है। मान लो पहला भी टैप होना बाकी था और एडवांस भी टैप होना बाकी था, तो जस्ट पहला वाला ही वर्क करेगा, आईडीएम के ऊपर वाला ही वर्क करेगा, या फिर एक्सट्रीम वाला, मिड के वर्क नहीं करेंगे, राइट, वो ORDER BLOCK की तरह ही समझो आप इसको, ठीक है। अभी जस्ट ये वाला टैप होना बाकी है, प्राइस इसको टैप करने गया एंड प्राइस फिर यहाँ से फॉल करेगा, राइट। और दूसरी चीज़ अगर हम इसमें समझे, पहला pull back, second pull back, third pull back, right, सारे टैप हो चुके हैं, जस्ट यही एक बाकी है। प्राइस इसको आईडीएम के तौर पे लेता है, है ना, आईडीएम के तौर पे लेता है, राइट। और ये वाला OrderFlow टैप होना बाकी है, अगर हम देखें ये वाला, तो प्राइस जो है आईडीएम के बाद इसी OrderFlow को टैप करेगा और गिर जाएगा। क्यों? क्योंकि ऊपर के सारे OrderFlow जो है टैप हो चुके हैं। सॉरी, मैंने इसको सही से मार्क नहीं किया, राइट। सारे के सारे OrderFlow जो है वो टैप हो चुके हैं, राइट। अब इस कंडीशन में जो टैप नहीं हुआ है प्राइस उसी को लेके गिर जाएगा। ये वाला टैप होना बाकी था, ये वाला, राइट, इसका लो टैप होना बाकी था ये OrderFlow का, तो प्राइस इसी को लेके गिरेगा, राइट। आप यहाँ पर ध्यान से देखो, जस्ट ये एक रूल माइंड में डाल देना है। अप ट्रेंड में selling pull back, right, up trend में बाइंग पुल बैक मत ले लेना, बहुत बुरे लगेंगे, right, selling pull back. And down trend में बाइंग पुल बैक, ठीक है। ये जो बाइंग है, बाइंग लास्ट जो बाइंग है वो पुल बैक को हम मार्क करते हैं, प्राइस उसी को टैप करता है और गिरता है, ठीक है। और उसी के अंदर आपको ORDER BLOCK और Fvg भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। नाउ हम चार्ट पे जाते हैं और उसी चार्ट में मैं आपको OrderFlow भी ड्रॉ करके दिखा देता हूँ कि क्यों वो इतने हाई प्रोबेबिलिटी वाले सेटअप बने थे, that's why price down side में गिरा, राइट। पीडीआरएस वगैरह, बायस वगैरह, वो आईसीटी के कंसेप्ट में आपको लर्न करवाऊंगा, बट फिलहाल ये जो बेसिक्स है मैं सारी चीज़ें आपको समझा देता हूँ जिससे आप बेहतर तरीके से समझ पाओ, ठीक है।
नाउ आप यहाँ पर अगर ध्यान से देखोगे, राइट, ये एक डाउन ट्रेंड का स्ट्रक्चर है एंड डाउन ट्रेंड के अंदर हमें OrderFlow कौन सा देखना होता है, last buying pull back, right. कौन सा pull back, last buying pull back. तो आईडीएम हुआ है। अब आईडीएम के अबाव जो लास्ट बाइंग पुल बैक अगर हम देखें तो ये वाला है, ये पूरा का पूरा, राइट। अब आप बोलोगे नीलेश भाई ये यहाँ पर एक बाइंग तो आई, राइट, बाइंग के बाद आपको यहाँ पर एक सेलिंग भी देखने को मिली है नीलेश भाई, तो यहाँ से यहाँ तक का लास्ट बाइंग पुल बैक होना चाहिए। बट अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये एक इनसाइड बार के अंदर है, ये इनसाइड बार कैंडल और उसके अंदर दो रेड कैंडल है, राइट। आपको रेड दिखेगी, मेरे चार्ट में ब्लैक दिख रही है, ठीक है। तो ये सेलिंग कैंडल है, राइट। तो ये सेलिंग कैंडल नहीं मानी जाएगी, क्यों? क्योंकि ये एक इनसाइड बार के अंदर है और इनसाइड बार वाली कैंडल जो है बाइंग की है, दैट्स वाई मैंने ये पुल बैक नहीं लिया, ये पूरा का पूरा OrderFlow माना जाएगा। और प्राइस जो है इसी OrderFlow को टैप करता है और इसी OrderFlow के अंदर order block and FVG है, प्राइस उसी को लेके गिर रहा है, राइट। नाउ आप आ, दूसरे स्ट्रक्चर में देखोगे तो आईडीएम हुआ। अब आईडीएम के ऊपर हमें लास्ट बाइंग पुल बैक देखना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखोगे ये बाइंग पुल बैक है, उसके बाद सेलिंग आई, फिर ये आखिरी बाइंग पुल बैक है, राइट। तो आखिरी बाइंग पुल बैक कौन सा हो रहा है, ये कैंडल से लेके ये कैंडल का हाई, ये बाइंग पुल बैक है। और इसी पुल बैक के अंदर आपको ORDER BLOCK भी देखने को मिल रहा है और Fvg भी देखने को मिल रहा है, और प्राइस जो है उसी OrderFlow को, उसी ORDER BLOCK और उसी Fvg को टैप करके डाउन साइड में गिर रहा है, राइट। नाउ अनदर हम स्ट्रक्चर पे आते हैं तो वहां पर भी अगर आप देखोगे तो लोअर लो आईडीएम, राइट। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो जस्ट ये एक पुल बैक था, जैसे मैंने आपको बताया कि पहले पुल बैक को वो आईडीएम के तौर पे लेता है और उसके बाद आईडीएम के ऊपर कौन सा लास्ट बाइंग पुल बैक है जिसको वो जो टैप नहीं हुआ है और प्राइस उसी को टैप करके गिरता है, राइट। तो अब आईडीएम के ऊपर लास्ट बाइंग पुल बैक कौन सा है, यहाँ पर कहीं पे भी लास्ट बाइंग पुल बैक नहीं है जो टैप होना बाकी है, राइट। लेकिन आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे ये वाले पार्ट पे, तो यहाँ से लेके यहाँ तक एक बाइंग आई हुई है, राइट। तो ये एक बाइंग पुल बैक है, यहाँ से लेके यहाँ तक एक बाइंग आई है और उसके बाद गिरा है, राइट। तो ये एक बाइंग पुल बैक है। प्राइस जो है इसी बाइंग पुल बैक के अंदर जो ORDER BLOCK है उसको टैप कर रहा है, Fvg है उसको टैप कर रहा है और फिर प्राइस डाउन साइड में जा रहा है, राइट। तो आई होप आपको FVG, order block and order flow समझ में आया हो कि कौन से वाले OrderFlow वर्क करते हैं, कौन से वाले Fvg, कौन से वाले ORDER BLOCK वर्क करते हैं, किस तरीके से structure mapping के साथ इसे कंबाइन किया जाता है, कौन से वाले OrderFlow हमें लेना है, राइट, और कौन से वाले OrderFlow टैप हो जाते हैं तो नहीं वर्क करते, राइट। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। नाउ जस्ट एक टॉपिक बाकी है जो है ORDER BLOCK को कंबाइन करना, उसको भी हम कंप्लीट करते हैं और उसके बाद इस लेक्चर को एंड करते हैं, राइट। तो नाउ हम जाते हैं ORDER BLOCK को रिफाइन करने की तरफ, ठीक है। नाउ हम समझते हैं कि रिफाइन ORDER BLOCK होता क्या है और ये एक्चुअल में वर्क कैसे करता है। लाइक जब हम आ, बड़े टाइम फ्रेम पे होते हैं, लाइक थर्टी मिनट हुआ, पंद्रह मिनट हुआ, या फिर वन आवर या टू आवर या फोर आवर, ठीक है। जब हायर टाइम फ्रेम पर हम structure mapping करते हैं तो उसके अंदर ORDER BLOCK जो होते हैं वो भी हमें बड़े मिलते हैं, राइट। लाइक डेढ़ सौ पॉइंट के, ठीक है, या हंड्रेड पॉइंट के, या फिर वन ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स के, ठीक है, या टू हंड्रेड पॉइंट्स के हमें ORDER BLOCK देखने को मिलते हैं। तो वो हमारे लिए एक बड़ा स्टॉप लॉस हो जाता है, ठीक है, वो हमें एक प्रॉब्लम देता है। तो उस केस में हमें क्या करना होता है, वो हमें रिफाइंड ORDER BLOCK हमें बताता है, राइट। तो अगर आपको मैं एग्जांपल के तौर पे समझाऊं तो जैसे हमने फोर आवर के ORDER BLOCK को मार्क किया, राइट, ये हमारा फोर आवर का ORDER BLOCK है, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा ORDER BLOCK का जो एसएल है या ORDER BLOCK की जो साइज है वो 200 पॉइंट की है, लाइक 200 पॉइंट BANKNIFTY में हमारा स्टॉप लॉस बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, राइट। तो उस केस में हमें क्या करना होता है, हम उस ORDER BLOCK को मार्क कर लेते हैं। क्या करते हैं पहले फोर आवर के ORDER BLOCK को मार्क करते हैं एक बॉक्स के थ्रू, राइट, और फिर लोअर टाइम फ्रेम पे जाते हैं और उसी बॉक्स वाले पार्ट में जाते हैं और छोटे ORDER BLOCK को ढूंढते हैं। सबसे लोवेस्ट पंद्रह मिनट में सबसे लोवेस्ट मिलता है 200 पॉइंट की जगह 75 पॉइंट का, राइट, 75 पॉइंट का। एंड फिर 15 मिनट से हम 5 मिनट में जाते हैं, ठीक है, 15 मिनट से फिर हम 5 मिनट में जाते हैं, तो यही 75 पॉइंट का जो स्टॉप लॉस है, राइट, उससे छोटा वाला ORDER BLOCK हमें मिलता है और स्टॉप लॉस हो जाता है जस्ट 25 पॉइंट्स का, ठीक है। ये इसके पीछे का लॉजिक है और इसके वजह से हम हमारे जो स्टॉप लॉस है उसको हम छोटा कर सकते हैं और हमारे जो आ, ट्रेड है उसको आ, जो रिवॉर्ड है उसको हम बढ़ा सकते हैं, राइट। ये फॉरेक्स में भी वर्क करता है, ये इंडियन मार्केट में भी वर्क करता है, सभी मार्केट में आप इसको डेप्थ में समझ सकते हो, राइट। जैसे फोर आवर का ORDER BLOCK है, उससे छोटा ORDER BLOCK आपको देखने को मिलेगा, right. Four hour order block भी फाइव मिनट में धीरे धीरे छोटा हो जाएगा। Four hour order block, fifteen minute order block and five minute order block. And order block का जो पार्ट है, मैं अगर आपको एक चीज़ समझा दूँ कि अगर मान लो बेरिश ORDER BLOCK आपको मिला है, राइट, बेरिश ORDER BLOCK अगर आपको मिला है और बेरिश ORDER BLOCK में ये आपका ORDER BLOCK है, लास्ट सेलिंग कैंडल ये वाला है, ये पूरा का पूरा पार्ट, ठीक है, और वो कैंडल पिछली कैंडल के हाई को ले चुका है, राइट, पिछले कैंडल के हाई पे विक बना के गिरा हुआ है, ठीक है। तो उस केस में आपका ORDER BLOCK ऑटोमेटिकली ये विक बन जाएगा, ना कि ये पूरा का पूरा बॉडी। आप नहीं समझोगे, मैं समझ गया, राइट, बट लाइक चलो मैंने अभी आपको बुलिश एग्जांपल दिया तो उससे आप समझ पाओगे, ठीक है। बुलिश एग्जांपल मैंने आपको ऊपर सारे दिए हुए, तो बुलिश एग्जांपल में मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये बाइंग का एक ORDER BLOCK बना हुआ है, राइट, और ORDER BLOCK वाली कैंडल ने उसके प्रीवियस वाली कैंडल का जो है विक जो है उसको ले लिया, राइट। तो इस केस में क्या होगा, हमारा जो ORDER BLOCK है ये पूरी की पूरी कैंडल नहीं बल्कि ये विक वाला पार्ट बन जाएगा, ठीक है। जस्ट इसी क्राइटेरिया में जब वो ORDER BLOCK प्रीवियस वाली कैंडल का लो ले, राइट, विक बनी हुई हो तो, ठीक है। हाँ, अगर बॉडी है देन हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। उस केस में हमें पूरी की पूरी बॉडी लेनी होगी और उसके 50% वाला पार्ट हमें लेना होगा, राइट। आई होप ये सारी चीज़ों को आप समझ रहे हो। नाउ रिफाइंड ORDER BLOCK को हम थोड़ा चार्ट में जाके देख लेते हैं कि ये किस तरीके से वर्क करता है, राइट। अभी हम BANKNIFTY के चार्ट में हैं और टाइम फ्रेम आप अगर देखते हो तो थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे IDM and order block, right, and order block को अगर आप देखोगे तो ये इनसाइड बार वाली इतना बड़ा ORDER BLOCK बन रहा है, ठीक है। इसके अंदर आप स्टॉप लॉस देखोगे तो स्टॉप लॉस तकरीबन बन रहा है।
एक सौ पैंतीस पॉइंट, one thirty five points, right. ये हमारे लिए बड़ा स्टॉप लॉस है, ठीक है। तो इसमें क्या किया जाए, इस वाले पार्ट को, राइट, नाइन अगस्त, ठीक है, मैं अगर आपको बताऊँ, सॉरी एट अगस्त का, राइट, हम फाइव मिनट में जाते हैं इसी ORDER BLOCK को, ठीक है। ये जोन मैंने मार्क किया हुआ है, हम नाइन अगस्त में, सॉरी एट अगस्त में हम फाइव मिनट में जाते हैं, राइट। तो आप और बेहतर तरीके से समझ पाओगे, ठीक है। अभी स्टॉप लॉस कितना है वो भी देख लेना, राइट। अभी जो स्टॉप लॉस है वो है हमारा वन थर्टी फाइव पॉइंट का, राइट। नाउ हम फाइव मिनट में जाते हैं और एट अगस्त पे हम जाते हैं, ओके, आ, ये रहा एट अगस्त, ठीक है। और अगर आप एट अगस्त वाले पार्ट पे जाओगे, ठीक है, तो ये आ, वो वन थर्टी फाइव पॉइंट वाला टारगेट था, ठीक है, ORDER BLOCK था वन थर्टी फाइव पॉइंट का रेंज, ठीक है। अब इसके अंदर, इस रेंज के अंदर छोटा ORDER BLOCK कहाँ पर है, यहाँ पर, ठीक है। तो इस इस वाले ORDER BLOCK को हमें मार्क करना है एंड आप देखोगे इसका आ, जो बेनिफिट है, राइट, वन थर्टी फाइव पॉइंट अपने आप स्मॉल होके हो गए, राइट, इतना। और इसे बोला जाता है रिफाइंड ORDER BLOCK, जो ओनली तीस पॉइंट का रहा या तैंतीस पॉइंट का रहा, ठीक है। और प्राइस ने इस बड़े ORDER BLOCK के अंदर इस छोटे वाले ORDER BLOCK को टैप करने आया, ठीक है। ये इसके पीछे की ब्यूटी है, राइट। आप अच्छे तरीके से समझ सकते हो कि रिफाइंड ORDER BLOCK हमें कितना हेल्प करता है, राइट। नाउ मैं आपको अगर कुछ और एग्जांपल दिखाऊं तो यहाँ पर एक हमारा ORDER BLOCK है, राइट। अगर आप देखो higher high, IDM and higher low, ठीक है। ये 23 अगस्त का है, ठीक है, 30 मिनट पे है। और यहाँ पर अगर आप ORDER BLOCK की साइज़ देखोगे तो तकरीबन इसकी साइज़ है 93, 94, 90 पॉइंट के अराउंड है, ठीक है, 90 पॉइंट के अराउंड है, राइट। नाउ हम फाइव मिनट में शिफ्ट होते हैं और कौन सा डेट है, 23, 24 के अराउंड, राइट। तो ओके, फाइव मिनट में हम शिफ्ट होते हैं एंड अगस्त ट्वेंटी थ्री के अराउंड है, ठीक है। ओके, नाउ आप यहाँ पर देखोगे, राइट, इतना बड़ा ORDER BLOCK जो था इसके अंदर आप छोटे ORDER BLOCK को फाइंड करने की कोशिश करो तो वो रहा ये वाला, ये एक ORDER BLOCK जिसके ऊपर Fvg है, बाकी कहीं पे भी Fvg नहीं है, राइट। जस्ट ये एक ORDER BLOCK एंड उसके ऊपर Fvg है। और आप ध्यान से देखोगे इसकी ब्यूटी, प्राइस इसी को टैप करने आता है एंड इस केस में हमारा स्टॉप लॉस जो 90 पॉइंट का था उसकी जगह जस्ट इतना ही बन जाता है, राइट। और इसके अंदर आप स्टॉप लॉस देखोगे 20 पॉइंट का, 90 पॉइंट से डायरेक्ट 20 पॉइंट, राइट, 70 पॉइंट का बेनिफिट हमारा स्टॉप लॉस अपने आप कम हो गया एंड जो आपका रिवॉर्ड है One is to five, one is to ten, जो भी आपका बन रहा है, राइट, इस तरीके से आपका बन गया, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई हो, आपको Fvg समझ में आ गया, आपको ORDER BLOCK समझ में आ गया, OrderFlow समझ में आ गया और आपको रिफाइंड ORDER BLOCK समझ में आ गया, ठीक है। ये सारी चीज़ें कंप्लीट होने के बाद हम नेक्स्ट पार्ट में लर्न करेंगे इंटरनल एंड एक्सटर्नल लिक्विडिटी, और उसके बाद हम higher time frame and lower time frame में किस तरीके से हम हमारे एंट्री को प्लान कर सकते हैं उसको समझेंगे, और फिर उसके बाद ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी। और उसके बाद हम हमारे जो रियल नॉलेज है जिसके लिए हम रेडी हो चुके हैं उस सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे जो हमारे कम से कम हंड्रेड एपिसोड की है, राइट। आई होप आप ये सारी की सारी चीज़ें समझ चुके हो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। प्लीज़ याद से वन थाउजेंड लाइक, जैसे ही वन थाउजेंड लाइक डन होगी, आई थिंक structure mapping में अभी तक नौ सौ इकहत्तर लाइक हो चुकी है, राइट, और नौ सौ मुझे पता है कि बीस लाइक अभी हो ही जाएगी, तो वन थाउजेंड लाइक की वजह से मैं इस लेक्चर को अपलोड कर रहा हूँ। अगर आप इसको वन थाउजेंड लाइक कर दोगे तो नेक्स्ट लेक्चर तुरंत अपलोड हो जाएगा, ठीक है। आ, सभी का शुक्रिया अभी तक देखने के लिए, राइट। I know काफ़ी लोग बीच से ही चले गए होंगे, बट आप ही लोग हो जो एक्चुअल में लर्न करना चाहते हैं और मुझे ऐसी ही ऑडियंस की नीड है, बाकी भाड़ में जाए, ठीक है। सभी का शुक्रिया अभी तक देखने के लिए, राइट। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।